Hello guys, welcome back to my channel. आपका स्वागत है मेरे चैनल में। और चलो फटाफट जाते हैं किचन में क्योंकि <coughs> लंच टाइम हो चुका है और आज मैं आपके साथ एक मसालेदार मज़ेदार रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। वो है मूंग की सब्जी, बट कुछ अलग वे में है क्योंकि ये मूंग की सब्जी हम एवरी वीक एक बार बनती है और उसके साथ हम बनाते हैं गुजराती कढ़ी। तो वो तो मैंने बीच में भी कोई एक वीडियो में मैंने ऑलरेडी वो डाला है, तो वो सेम वे में ही हम गुजराती कढ़ी बना रहे हैं एक्चुअली। तो चलो किचन में जाते हैं और बनाते हैं मूंग की सब्जी, और गुजराती में हम बोलते हैं छुट्टा मग। तो उसके लिए हमने जो ग्रीन मूंग आते हैं, ठीक है, उसको ओवरनाइट सोक किया है और फिर आगे का प्रोसेस सीधा किचन में देखते हैं। यहाँ पे मूंग को ओवरनाइट सोक करके रखा था और अभी सुबह होके उसका पानी निकाल दिया है। तो इस तरह से मूंग रेडी है हमारे। और यहाँ पे हमें स्प्राउट्स नहीं चाहिए, ऐसे ही मूंग चाहिए। तो ये मूंग रेडी, अभी इसकी सब्जी बनाएंगे। तो सबसे पहले एक लेंगे बड़ा सा कढ़ाई और उसमें डालेंगे ऑयल। ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा, ठीक है। फिर ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा, फिर उसमें डालेंगे हींग। तो इसमें सिर्फ हींग का तड़का रहता है और कोई तड़का नहीं। तो अगर आपको चाहिए आप ज़्यादा भी हींग डाल सकते हो, उसका फ्लेवर भी अच्छा आएगा। अच्छे से हींग गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे मूंग। तो यहाँ पे सोक किए हुए मूंग है, अगर इसको आप और देर तक रखते थे ढक के तो इसके स्प्राउट्स भी आ जाते हैं, बट हमें स्प्राउट्स नहीं चाहिए, हमें ऐसे मूंग चाहिए। अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारा ऑयल सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए मूंग में। अब इसमें करेंगे मसाले। तो इसमें सबसे पहले डालेंगे नमक। और ये सब्जी आप रोटी के साथ या एज अ सैलेड भी खा सकते हो, वो मैं आपको आगे बताऊंगी क्यों। <clears throat> हल्दी थोड़ा ज़्यादा। अब डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, ये थोड़ी सी ज़्यादा डालनी है क्योंकि इसका हमें रेड कलर चाहिए, इसके लिए ये हम थोड़ा ज़्यादा डाल रहे हैं। फिर डालेंगे धनिया जीरा पाउडर, अगेन ये भी आप थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हो क्योंकि ये सब्जी में जो टेस्ट है वो सारे ही इस स्पाइसेस का ही है, जो बेसिक हमारे रूटीन मसाले रहते हैं वो ही है, कुछ स्पेशल नहीं है। अब डालेंगे इसमें गरम मसाला। गाइस थोड़ा थोड़ा गरम पानी पियो क्योंकि थोड़ा एनवायरनमेंट सही नहीं है।
तो अब सारे मसाले ऑलमोस्ट डल गए हैं हमारे। इसमें जाएगी थोड़ी सी हरी मिर्च, क्योंकि हमने कश्मीरी लाल मिर्च रखी है तो थोड़ा सा तीखापन के लिए हम कश्मीरी लाल मिर्च के साथ हरी मिर्च भी डाल रहे हैं। अगर आपको चाहिए तो आप तीखी वाली मिर्च भी डाल सकते हो, जैसा आपके घर पे खाते हैं वैसा। और अभी सारे मसाले को एकदम अच्छे से मिक्स करेंगे मूंग के साथ कि सारे मसाले कोट हो जाए एकदम बढ़िया से। देखो कितनी सिंपल है ये रेसिपी बनाना। और अब इसमें डालेंगे गर्म पानी, तो साइड में ही रखा था इसलिए ताकि Cooking प्रोसेस फास्ट हो, इसके लिए गर्म पानी साइड में रखना है। और अभी जो आप देख रहे हो बस हमें उतना ही पानी चाहिए जितना वो इतना है बस, उससे आगे हमें पानी नहीं चाहिए। तो वो जो मूंग है वो ही लेवल में पानी है, उसके ऊपर पानी नहीं जाएगा। और इसी में हमारे मूंग भी रेडी होंगे। तो बस अभी अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसको थोड़ी देर के लिए ढक देंगे, ऐसे ढक देंगे 10 मिनट के लिए। और 10 से 15 मिनट के बाद आप देखोगे कि मूंग हमारे ऑलमोस्ट डन है। और ये बस और 5 मिनट फिर हो गए हैं। यस, मूंग is ready. और ये परफेक्ट रेसिपी है अगर आपको खाना, आप हेल्दी वे में कुछ खाना और ऊपर से धनिया, तो it's ready to eat. और इसमें हम सैलेड डाल के ऑफिस में लेके जाओ, या आप एज अ टिफ़िन रेसिपी अगर आपको ज़्यादा ऑयली नहीं पसंद या ज़्यादा ऑयली वाली सब्जी या जो एकदम पानी पानी हो जाता है टिफ़िन, तो उसके बदले आप ये सब्जी लेके जा सकते हो। ये है हमारी गुजराती कढ़ी जो हम खाते हैं मूंग के साथ। इसी के साथ ये क्विक इंस्टेंट और फटाफट बनने वाली सब्जी रेडी है। इसको आप खाखरा के साथ भी खा सकते हो और एज ए सैलेड मैंने बोला ऐसे भी खा सकते हो। उम्मीद करती हूँ आपको ये अच्छी लगी रेसिपी। अच्छी लगी तो please do like, share, comment and subscribe to my channel जो है Hiteshri Jani. और तब तक के लिए आपका ध्यान रखिए, आपके पेरेंट्स का ध्यान रखिए और मिलते रहिए ऐसे ही।
હલાવજે ને એક સેકન્ડ. ઓલો એક સાઈડ ત્યાં ચમચો.
And I will meet you with the next video. Bye guys.